आपको सम्मानित करने के लिए।
बोलना चाहती हूँ प्लीज दो मिनट में, प्लीज मैं दो मिनट बोलना चाहती हूँ प्लीज। मैं ये बोलना चाहती हूँ कि यहाँ पे जिला प्रशासन जो, जो मुझे
मैं जिलाधिकारी महोदय को सम्मान पूर्वक मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी आपको सम्मानित करने के लिए, सम्मानित करने के लिए।
नहीं नहीं, ये it's not good and you are not doing good with me and ऐसे इस कलाकार की इस तरह से बेइज्जती नहीं होनी चाहिए कि कोई कलाकार गा रहा हो और आप बार बार बीच में।
ये वीडियो आप लोग देख रहे होंगे, मैंने पहले दिखा दिया 20 सेकेंड, अ, क्योंकि इसलिए दिखाया, अ, कि ये गोपालगंज में शो था, हालांकि महोत्सव था, थावे महोत्सव बताया जा रहा है। सोशल मीडिया पे ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है और बहुत सारे लोग मुझे भी बोले भेजे कि भाई देखो Priyanka Singh के साथ जो है वो क्या हुआ है। मैंने देखा, पहले तो मैं पूरा वीडियो देखा, उसके बाद देखने के बाद मुझे एक चीज़ तो समझ में आ गया कि वहाँ पे जो वो एंकर थी, जो माइक ऐसे पकड़ के बोल रही थी ना, आराम से मैडम आराम से। सबसे पहले तो वो महिला है, उसके लिए कोई शब्द नहीं है कि वो कितनी बेवकूफ़ कहें या क्या कहें, उसके बारे में कुछ समझ में नहीं आता है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर हम कहेंगे कि अब भोजपुरी के star जो है ना, कहते हैं कि हम एक हैं, तो यहाँ पे एकजुटता दिखाने की समय आ गया है। जी हाँ, समय है, क्योंकि एक भोजपुरी इंडस्ट्री की इतनी बड़ी गायिका के साथ अगर इस तरीके से खुलेआम मंच पे दुर्व्यवहार किया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि Priyanka Singh ने बोली कि दो मिनट, मुझे सिर्फ और सिर्फ दो मिनट समय चाहिए, उसी बीच में वो एंकर जो है वो बुलाने लगी कि मैं सम्मान करना चाहता हूं इसका उसका, आइए स्टेज पे। क्या बात है भाई, दो मिनट ही तो बोल रही थी, और अगर तुम दो मिनट दे नहीं सकते हो तो क्यों किसी star को, किसी गायिका को, किसी एक्टर को स्टेज पे बुला रहे हो, क्यों उसको महोत्सव में बुला रहे हो? नहीं बुलाना चाहिए, क्योंकि वो एज ए गेस्ट गई थी, और अगर आप उसका सम्मान नहीं कर सकते तो उसे बुलाइए मत। और एक चीज़ और मैं कह रहा हूं, अगर भोजपुरी इंडस्ट्री के स्टारों में, कलाकारों में या सिंगरों में थोड़ी सी भी अगर कहते हैं ना कि यहाँ से मानवता बचा हुआ है, थोड़ा सा भी इंसानियत बचा हुआ है, तो आज के बाद सारे star ये कसम खा ले कि थावे महोत्सव में कभी भी कोई भी प्रोग्राम करने नहीं जाएंगे। क्योंकि अगर ऐसे बेइज्जती किया जाएगा तो आप लोग का इज्जत ही क्या है कि क्यों जाएंगे आप लोग, क्या काहे जा रहे हैं भाई? अगर एकजुटता दिखाना है तो यहाँ पे दिखाइए, जरूरत है। और थावे महोत्सव में जो भी वहाँ का अध्यक्ष है या जो कमेटी है, संगठन है, वो बतौर एक वीडियो बनाकर माफी मांगे Priyanka Singh से कि हम लोगों से जो है वो गलती हुआ है। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो फिर भोजपुरी इंडस्ट्री के जितने कलाकार हैं उन सबको एकजुट होने का समय है और एकजुट होना चाहिए। मैं समय नहीं कह रहा हूं, एकजुट होना चाहिए, एकता दिखाना चाहिए। क्योंकि अगर अभी बिखर के रहिएगा ऐसे ऐसे टाइम पे तो आज आपका हो रहा है, कल उसका होगा, परसों उसका होगा, होते जाएगा, और बुला बुला के आप लोगों को इंसल्ट किया जाएगा इसी प्रकार से।
तो आप लोग एकजुट हो और ये कसम खाओ कि जब तक Priyanka Singh से अगर माफ़ी नहीं मांगा जाता है थावे महोत्सव का कमेटी अध्यक्ष, कमेटी संगठन, तब तक कोई star bhojpuri का वहाँ नहीं जाएगा।